आपने ईन्व और बच्चा कनसिव करना चाहते हैं, क्या आप उस प्लानिंग में हैं तो आपको यह चार चीज़े बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं सबसे इंपोर्टेंट है कि बहुत पार्डनर्स और इक्वली और स्ट्रोंग्ली एग्री Second, जो है वो है दोनों का मानसिक स्वास्त अच्छा रहना चाहिए Yes, कही ना कही इसका impact आपके consume करने के इसमें होता है Third, जो चीज है वो है आपका मानसिक स्वास्त के साथ साथ आपका शारिरिक स्वास्त अच्छा होना चाहिए और fourth, अहर और निद्रा क्योंकि मानसिक स्वास्त के लिए आप योगा, प्रानायम, मेडिटेशन ये कर सकते हैं शारिगर्ष स्वास्त के लिए आपको सुर्य नमस्कार है, एक्जरसाइज है, डेली वॉकिंग है या फिजिकल फिटनेस के लिए कर सकते हैं और अहर जो है, न्यूट्रिशियस होना चाहिए, डेली रूटिन में हो सके जितना स्पाइसी, तीखा, ओईली ये चीज़े अवोइड करनी चाहिए, जो की इससे कॉंट्रास होती है और वो चीज़े खानी चाहिए, जो स्वास्त के लिए अच्छी है, न्यूट्रिशियस है, मदूर अहर जो है, वो आप ले सकते हैं, इवन आपको न्यूट्रिशियस अहर आपको लेना है, जो आपका फिजिकल फिटनेस अच्छा रहे, तो ये आपको ध्यान में रखना है और आपकी जो नीद्रा है, ये साउंट स्लिप आपको होना चाहिए, तो ये चीज़े आपको ध्यान में रखनी है, थांक्यू, थांक्यू सो मच